अलो फ्रेंड्स हम पढ़ रहे थे क्लास 12 का चैप्टर नमबर फर्स जीवो में जनन रिप्रोड़क्शन इन और्गेनिज्म लास्ट वीडियो में हम पढ़ रहे थे प्राकर्ति काईक जनन नैचुरल वेजिटेटिव रिप्रोड़क्शन मैंने आपको इसके दोनों पढ़ पढ़ा दिये थे जडो द्वारबी और तनो द्वारबी अब टाइप नमबर थर्ड है इसका पत्तियों द्वारा बाई लीव्स तो मैं पहला आपको थियोरी से समझा देती हूँ ठीक है अनेक पादपों की पत्तियों पर अपस्थानिक कलिकाएं पाई जाती है जो काईग जनन के में सायक होती है ठीक है अनेक पादप होते हैं उन पर अपस्थानिक कलिकाएं पाई जाती है जो काईग जनन में सायक होती है और मैंने आपको लास वीडियो में काई जिनन समझा दिया था कि काई जिनन क्या होता है ठीक है इसके एक्जामपिल है बिगोनिया एंड ब्रायो फिल्लम बिगोनिया एंड ब्रायो फिल्लम ठीक है तो इसमें हम पहला एक्जामपिल है हमारा बिगोनिया यह बिगोनिया का प व्रंट इप मत्र पौद करता हैं क्या भूए मदर प्लांत वाम्त का अंगet में ट्वारा नहीं पादप के निर्माण को काईग जनन कहते हैं तो ये simple सी बात है ये मात्र पौदप होगा और इसकी अपस्थानिक कलिका है जब म्रदा में गिरेंगी ब्रदा है जैसे ये म्रदा में गिरेंगी तो ये ही एक new plant उत्पन करेंगी ठीक है ये हो गया हमारा पत्योद्वारा काईक जनन ठीक है नेक्स्ट है ब्रायो फिल्लम यह हमारा ब्रायो फिल्लम का प्लांट है और यह इस पे पनकलिका पाय जा रही है इसमें पनकलिका नीचे गिरेंगी म्रदा में और वो न्यू प्लांट का निर्मान करेंगी ठीक है जित्र पत्यों द्वारा बिगनोनिया वे ब्रायो फिल्लम म सायक होती है इसके एक्जाम्पिल थे बिगोनिया एंड ब्रायो फिलांग फ्रेंट्स वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक कर देना थैंक यू फॉर वाचिंग